स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Sagar study group पर। तो आज की जो क्लास है उसमें हम भूगोल के कुछ सामान्य ज्ञान के क्वेश्चंस के बारे में पढ़ेंगे जो बहुत बार कॉम्पिटिटिव exam में पूछे गए हैं और आने वाले एग्जामिनेशन में भी पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास को हम शुरू करते हैं। इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? ठीक है, यहाँ हमें ऑप्शन दिए गए हैं नामचा बरबा, कंचनजंगा और अन्नपूर्णा। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा नामचा बरबा। ठीक है, नामचा बरबा जो है वो हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है। ठीक है, और हिमालय की ये तिब्बती हिमालय रेंज जो है, तिब्बती हिमालय का क्षेत्र है, उसमें ये नामचा पर्वत, पर्वत चोटी आती है। ठीक है, और ये अगर हम भारत में इसकी बात करें तो दिबांग घाटी जो अरुणाचल प्रदेश की घाटी है उसके आसपास ये पाई जा, स्थित है। ठीक है, और यहाँ जो नदियां हैं उनमें यारलुंग, सांगपो, दिहांग और ब्रह्मपुत्र, ये नदियां यहाँ पे हैं। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसके बाद जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है वो है निम्नतर वायुमंडल में गैसों की सर्वाधिक मात्रा किससे मिलकर बनती है? ठीक है, निम्नतर वायुमंडल में गैसों की सर्वाधिक मात्रा किससे मिलकर बनती है? तो इसमें हमारे ऑप्शन है हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस पाई जाती है? तो सर्वाधिक पाई जाती है नाइट्रोजन। ठीक है, तो इसका आंसर होगा नाइट्रोजन। दोस्तों नाइट्रोजन वायुमंडल में 78.03% पाई जाती है। ठीक है, तो ये सर्वाधिक मात्रा है वायुमंडल में, ठीक है ना, नाइट्रोजन की। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, बादल किस कारण वायुमंडल में तैरते हैं? देखिए बादल तैरते हैं या बादल उड़ते हैं, ठीक है ना, उनका क्या कारण है कि वो वायुमंडल में तैरते हैं? क्योंकि वो वायु से हल्के होते हैं, इसलिए वो वायुमंडल में तैर पा रहे हैं। ठीक है, तो क्या कारण है इसका? यहाँ में ऑप्शन है निम्न दाब, निम्न घनत्व या निम्न सैन्यता। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा निम्न घनत्व। ठीक है, देखिए निम्न घनत्व, निम्न घनत्व में जो इसके अणु होते हैं वो दूरी दूरी मतलब दूर दूर या एक निश्चित दूरी पर पाए जाते हैं। इनमें एक निश्चित दूरी होती है, इसलिए इनका घनत्व कम हो जाता है और ये फिर वायुमंडल में तैरने लायक हो जाते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, मौसम विज्ञान किसका विज्ञान है? मौसम विज्ञान किसका विज्ञान है? देखिए बड़ा ही इजी क्वेश्चन है। इसमें हमारे ऑप्शन है धातुओं का, मौसम का, उल्काओं का। जैसा कि नाम में ही मेंशन है मौसम विज्ञान, तो ये मौसम का विज्ञान है। ठीक है, मौसम का विज्ञान।
तो देखिए दोस्तों, मौसम और जलवायु, वेदर और क्लाइमेट, दोनों सिमिलरिटी भी है दोनों में और एक बहुत बड़ा अंतर भी है दोनों में। देखिए, किसी जगह विशेष का अगर मौसम बहुत दीर्घ अवधि या बहुत लंबे समय के लिए एक सा ही रह जाए तो वो जलवायु का रूप ले लेता है, लेकिन मौसम मौसम चेंज होते रहते हैं, ठीक है, ये अल्पावधिक होते हैं, ठीक है। तो ये इन दोनों के बीच में डिफरेंशिएट है मौसम और जलवायु में। मौसम जो है वो अल्पावधिक है और जो जलवायु है वो दीर्घ अवधि की होती है। लगभग किसी जगह का अगर मौसम 30 से 35 वर्ष तक एक सा रह जाए तो उसे वहां की जलवायु डिक्लेयर कर दिया जाता है, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में पढ़ते हैं। जो हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है वो है टैगा का अर्थ क्या है। देखिए टैगा, टैगा से क्या समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन है घास स्थल, शंकुवृक्षी वन या पर्णपाती वन। दोस्तों इसका जो आंसर है वो है शंकुवृक्षी वन। देखिए शंकुवृक्षी वन, टैगा ठंडे प्रदेशों में पाई जाने वाली एक वनस्पति है, ठीक है, पेड़ पौधों की एक प्रजाति है। तो इसकी जो पत्तियां होती हैं वो बहुत पतली, लंबी और किनारों पर नुकीली होती हैं। चूंकि ये ठंडे प्रदेशों में है तो बर्फ गिरने के कारण पत्तियों पर बर्फ जम जाती है, तो ये बर्फ को उस पर रुकने नहीं देते और नुकीले होने के कारण ये बर्फ को नीचे गिरा देते हैं, जिससे इसकी पत्तियां सुरक्षित रह जाती हैं, ठीक है। इसके बाद जो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है उसमें है निम्न में से किसको यंग फोल्ड माउंटेन्स कहा जाता है। निम्न में से किसको यंग फोल्ड माउंटेन्स कहा जाता है। यहाँ ऑप्शन है हिमालय, विंध्य या अरावली, ठीक है। तो यंग फोल्ड, इससे मतलब क्या हुआ, इससे आशा है जो सबसे नया है, ठीक है, जो युवा पर्वत है। तो दोस्तों जो सबसे युवा पर्वत श्रेणी है या युवा पर्वत है वो है हिमालय, ठीक है। हिमालय सबसे यंग माउंटेन है, ठीक है। देखिए यह है हिमालय, ठीक है, और ये सबसे युवा पर्वत है, यानी ये सबसे बाद में बना था, ये सबसे युवा पर्वत है, ठीक है, लगभग 650 लाख वर्ष पूर्व, ठीक है, इसकी उत्पत्ति हुई थी। चलिए इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? यहाँ इन्होंने पूछा है किस वर्ष हुआ था, मतलब पूर्ण हुआ था, ठीक है। तो पनामा नहर के बारे में अगर हम बात करें तो पनामा नहर का जो निर्माण कंप्लीट 1914 में हुआ था, ठीक है ना। देखिए 1914 से एक बात और याद आती है, जो प्रथम विश्व युद्ध है वो भी 1914 से ही शुरू हुआ था, ठीक है। जो पनामा नहर है, ठीक है, उसकी जो लंबाई है वो है 82 किलोमीटर, बयासी किलोमीटर, ठीक है। और 1881 से ये शुरू हुआ और 14 अगस्त 1914 में ये बन के कंप्लीट हुआ था, ठीक है। अब इसके बारे में हम, इसके बाद कोई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए, वायु में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? देखिए, मैं पहले ही बता दिया था, मैंने इसके बारे में पहले ही बता दिया था कि वायुमंडल में सर्वाधिक जो गैस है वो है नाइट्रोजन। अब ये कितना है ये पूछा है इसने, ठीक है? तो ये 78.03 परसेंट, ठीक है? तो इसका उत्तर होगा, वो होगा 78.03 परसेंट। अब ये देखिए, एक चार्ट बना है, इसमें सर्वाधिक जो मात्रा कवर की है, जो सर्वाधिक इसका एरिया कवर किया है, वो नाइट्रोजन गैस ने किया है, ठीक है? यहाँ पर ऑक्सीजन 20.9 परसेंट, आर्गन 0.90 परसेंट और अदर गैसेस 0.17 परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03 परसेंट, ठीक है? तो ये सभी गैसों का ये परसेंटेज भी दिया है इसमें। इसके बाद जो हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है वो है ओजोन परत कहाँ पाई जाती है, ठीक है? ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? तो यहाँ क्षोभ मंडल, समताप मंडल और आयन मंडल दिया है। तो इसमें से हमारा आंसर जो होगा वो होगा समताप मंडल, ठीक है? ओजोन परत जो है वो समताप मंडल में पाई जाती है, समताप मंडल, ठीक है ना? और जो ओजोन परत है वो पृथ्वी से लगभग 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर है और लगभग 15 किलोमीटर इसकी मोटाई है, ठीक है? और इसके बारे में, ओजोन परत के बारे में अगर हम बात करें तो 1973 में इसमें सबसे पहले रंध्र या छिद्र देखा गया था, जो किसके कारण होता है? जो सीएफसी या क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण इसमें होता है। जो हमारी ओजोन परत है वो ये है, देखिए ये ये है हमारा समताप मंडल का जो क्षेत्र है, ये समताप मंडल का, और ये ये व्हाइट से व्हाइट व्हाइट में दिख रहा है, ये है हमारा ट्रोपोस्फियर जिसे बोलते हैं क्षोभ मंडल, और ये है स्ट्रेटोस्फियर जिसे बोलते हैं समताप मंडल। तो समताप मंडल में पाई जाती है हमारी ओजोन परत, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में पढ़ेंगे। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? देखिए यहाँ बड़ी नहीं पूछा है, यहाँ पूछा है विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है। तो विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है, ठीक है। लेकिन अगर बड़ी पूछता तो बड़ी अमेजन है और जल धारण क्षमता भी अमेजन की ज्यादा है, ठीक है। नील नदी सबसे लंबी नदी है, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, ये नील नदी के बारे में दिया गया है। दोस्तों नील नदी की जो लंबाई है वो है 6650 किलोमीटर, ठीक है। और जो अमेजन की जो लंबाई है वो है 6400 किलोमीटर, ठीक है। तो इसी कारण लंबाई के मामले में जो नील नदी है वो अमेजन नदी से आगे है, ठीक है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? देखिए ये आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में।
तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।